आ गया आ गया।
ऐसा क्या आ गया सर?
अरे testbook का क्रिसमस सेल आ गया है और गिफ्ट में स्पेशल ऑफर मिल रहा है।
ऐसा क्या क्या मिल रहा है सर?
अरे इस क्रिसमस सेल में एक साल का पास प्रो मिल रहा है मात्र 314 में और एक साल का testbook पास मिल रहा है मात्र 224 में। तो आप भी जाइए इस ऑफर का लाभ उठाइए क्योंकि ये ऑफर है सीमित समय के लिए।
हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook सुपर कोचिंग पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहां पर करने जा रहे हैं जीके और जीएस पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे दोस्तों वो सारे इंपॉर्टेंट सवाल जो कि आपके SSC GD और SSC CGL exam point of view से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। शुरुआत करने से पहले सभी लोगों को भर भर के गुड आफ्टरनून, और जल्दी जल्दी से सभी लोग क्या करेंगे, इस सेशन के लिंक को एक बार जल्दी जल्दी सभी लोग यहाँ पे शेयर कर देंगे, जिससे सभी लोग यहाँ पे जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सके। ठीक है, तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। और yes, good afternoon Krishna ji, Sharma ji, सभी लोगों को गुड आफ्टरनून। और बढ़ेंगे हम लोग यहाँ पे आगे की तरफ। जब आपने ठान रखी है कि इस बार आपको दोस्तों अपना जो है सिलेक्शन लेना है, तो उसके लिए परिश्रम करना पड़ेगा, और इसलिए हम लोग यहाँ पर डेली मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे। कब मिलते हैं? मंडे टू फ्राइडे, दोपहर को 2 से 3 बजे, जहां पर हम लोग करते हैं जीके जीएस के सवाल फॉर SSC GD और जो है सीजीएल, एसएससी सीजीएल। ठीक है, और हम लोगों ने दोस्तों 60 डेज चैलेंज लिया है, जहां पर हम लोग को क्या करना है कि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए थे उसके बेसिस पे और जो क्वेश्चन आ सकते हैं वो सारा इंक्लूड करते हुए हमें तैयारी करनी है विद the deep explanation. ठीक है, तो चलिए शुरुआत करेंगे और फटाफट से एक बार जल्दी जल्दी सभी लोग क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे अगर मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है और आप लोग तैयार है यहाँ पे पहले क्वेश्चन के लिए। चलिए जल्दी फटाफट से। तो यहाँ पे शर्मा जी ने यस टाइप कर दिया, भनिता ने यस टाइप किया है, ब्लैक शाइन ने यस टाइप कर दिया है, प्रशांत, प्रियांशी, बहुत बढ़िया। तो पहला सवाल आपके लिए आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने जो है मोटो जीपी इंडिया ग्रैंड प्रिक्स 2023 जो है जीता है? क्या which of the following person won the inaugural Moto GP India Grand Prix 2023? क्या वो फैबियो जो है क्वार्टरो है, या फिर जॉर्ज मार्टिन है, मार्को बेचेती है, या फिर बी बाइंडर है? करेक्ट आंसर बताइए। कह रहे सर सी होना चाहिए, मंगेश कह रहे हैं मार्को, आशीष कह रहे हैं सर सी, प्रियांशी कह रहे हैं सर मार्को। तो जो लोग मार्को कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। मार्को बेचेसी जो है उन्होंने दोस्तों मोटो जीपी इंडिया ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीता है। आप यहाँ पे न्यूज़पेपर का कट देख सकते हैं, ये न्यूज है 24 सितंबर 2023 की। ठीक है, Moto GP India Grand Prix 2023 highlights, Marco Bezzecchi wins the जो है inaugural race, Jorge Martin dramatically take second. ठीक है, सेकंड नंबर पे कौन थे? जॉर्ज मार्टिन थे। फर्स्ट नंबर पे मार्को बेचेसी थे, ये आपको ध्यान रखना है।
अच्छा, अगर मैं आपसे ये पूछता कि बताइए पहली बार फॉर्मूला ई रेस कहां पर आयोजित हुआ, भारत में पहला फॉर्मूला ई रेस जो है ये कहां पर आयोजित हुआ था, तो आप कहोगे हैदराबाद में। कहां पे? हैदराबाद में। और इसका विनर कौन था, सभी लोग मुझे कमेंट करके जल्दी जल्दी से बताएंगे। फॉर्मूला ई रेस ये 2023 की ही हम बात कर रहे हैं, जल्दी से बताइए कौन था दोस्तों विनर। वेरी गुड, यहाँ पे आ, सर कितने दिन से क्लास हो रहा है? श्रवण जी बहुत दिनों से क्लास हो रहा है, अभी तक आपको शायद पता नहीं था, लेकिन अगर अब पता चल गया तो डेली जुड़े। तो यहाँ पे जिन जो है, जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं कि हाँ, जिन एरिक वैग्ने जो थे दोस्तों उन्होंने जीता था, ये ध्यान रखिएगा, जिन यहाँ पे याद रखिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल के लिए। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे क्या कह रहा है, यहाँ पे देखिए निम्नलिखित में से आपको यूनेस्को स्थल दिए गए हैं और उस राज्य को मिलान कीजिए जिसमें ये स्थित है। तो एक तरफ आपको यूनेस्को साइट दी गई है और एक तरफ आपको क्या दी गई है, राज्य दिए गए हैं। आपको मैच करके बताना है कौन सा करेक्ट आंसर होगा। यहां पर जैसे कि दिया है एलोरा सूर्य मंदिर के जो है केवलादेव और हम्पी। एलिमिनेशन मेथड लगा दीजिए, आराम से हो जाएगा एलिमिनेशन मेथड से। सी ऑप्शन, सी ऑप्शन करें। चलिए हमें देखिए, मान लीजिए यहां पे कुछ भी नहीं पता है तो हम लोग यहां पर क्या चेक कर लेते हैं, हम लोग सिर्फ पहले वाले को चेक करेंगे। एलोरा गुफाएं जो है दोस्तों, एलोरा की गुफाएं अगर हम बात करते हैं, एलोरा की गुफाएं ये कहां पर आपको देखने को मिलेंगी, महाराष्ट्र में। मतलब ए का फोर होना चाहिए और ए का फोर सिर्फ ऑप्शन नंबर टू और थ्री में मिल रहा है, तो यहां पे दो रह जाएंगे, बाकी दो एलिमिनेट हो जाएंगे। उसके बाद देखिए सूर्य मंदिर, सूर्य मंदिर आप सबको पता है सन टेम्पल, सन टेम्पल कहां पर है, उड़ीसा में है। तो सूर्य मंदिर हम उड़ीसा टिक लगाएंगे, मतलब बी का जो होना चाहिए वन होना चाहिए। तो बी का वन आपको कहां पर मिल रहा है, देखिए यहां पे बी का थ्री मिल रहा है, ये तो फिर गलत हो जाएगा। बी का वन यहां पर मिल रहा है तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर थ्री कहा है उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैं आपको दोस्तों कुछ यहां पर गुफाएं जो हैं उनका यहां पर दोस्तों मैंने दिखाया हुआ है, ठीक है। इस मैप में आपको जो है गुफाएं दिखेंगी, जैसे कि जैसे कि अगर आप यहां पर देख पाओगे, यहां पर जो है आपका फेमस फेमस जैसे एलोरा गुफाएं हो गई, ठीक है, अजंता का गुफा, एलिफेंटा गुफा, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें, ये सारे यूनेस्को वाले साइट्स है दोस्तों, ठीक है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा सन टेम्पल। देखिए सन टेम्पल कहां पर है, उड़ीसा में है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। खजुराहो मंदिर मध्य प्रदेश में है, ठीक है। सांची स्तूपा कहां पर है, मध्य प्रदेश में है, ठीक है। फिर उसके बाद आप देखोगे जंतर मंतर, ये रानी की वाव, रानी की वाव कहां पर है, गुजरात में है। तो ये सारे जो फेमस हम्पी, हम्पी आप लोग को ऑप्शन में दिया था ना अभी वहां पर क्वेश्चन में हम्पी, तो हम्पी कहां पे है, कर्नाटका में है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चले आगे, आगे बढ़ते इसी के साथ अगला जो है सवाल, लेकिन उससे पहले थोड़े से और भी चीजें आप देख सकते हो, ये सारे आपको गुफाएं दिखाई गई हैं, ठीक है। मैंने दोस्तों इंडिया का जो मैप है उसका पार्ट यहां पे लिया है, ठीक है। जैसे कि आप देख पाओगे, क्लियर दिख रहा होगा आप लोगों को, भीमबेटका रॉक शेल्टर आपको कहां पर देखने को मिलेगा, ठीक है।
यहाँ पे दोस्तों पांडलेवनी जो है केव्स कहां पर देखने को मिलेंगी, कन्हेरी केव्स, एलिफेंटा केव्स जो है, कार्ला केव्स, बेदसे केव्स, ठीक है, फिर Ajanta cave, Ellora cave, Udayagiri cave, ठीक है, सॉरी यहाँ पे जो है उदयगिरी, खंडगिरी केव्स, बारबरा केव्स जो है, ठीक है, गुरुपल्ली केव्स, सारे आपको गुफाएं यहां पर मैप में क्लियरली दिख जाएंगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ेंगे। अगला सवाल क्या कह रहा है, लेकिन उससे पहले दोस्तों जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया एक बार फटाफट से शेयर और लाइक करते हुए चलेंगे, ठीक है। यहां पे देखिए 1719 से लेके 1748, मतलब 1719 से लेके 1748 तक शासन करने वाले मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला का वास्तविक नाम क्या था, ठीक है। What was the real name of the Mughal emperor Muhammad Shah Rangila who ruled from 1792 1748? क्या उनका नाम लाखबख्श था, अल्लाह राखा था, या फिर रोशन अख्तर था, या फिर जो है मुराद बारू था? क्या था नाम? देखिए कई लोग अल्लाह राखा कह रहे हैं दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा अल्लाह राखा था या फिर कुछ और ही नाम था। तो देखिए जिन लोगों ने अल्लाह राखा कहा है उनका तो गलत होना चाहिए, है ना। यहां पे क्या होना चाहिए, थोड़ा गलत होना चाहिए। क्यों? रोशन अख्तर नाम था। क्या था? रोशन अख्तर, ठीक है। अल्लाह राखा तो दोस्तों आपको याद होगा एक दोस्तों म्यूजिशियन थे, ठीक है, जो कि जाकिर हुसैन के पिता थे। ये दोस्तों क्या थे? म्यूजिशियन, संगीतकार थे, ठीक है। और ये किसके पिता थे? जाकिर हुसैन के, जो तबला बजाते थे, ठीक है। तो अल्लाह राखा, ये ध्यान रखिएगा। हमें पूछा क्या गया? हमें पूछा गया है जो कि दोस्तों मुगल राजा बादशाह मोहम्मद शाह रंगीला थे, उनका वास्तविक नाम क्या? तो उनका वास्तविक नाम था रोशन अख्तर। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जामिनर देगा और आपके क्वेश्चन गलत कर देगा, ठीक है। सर थोड़ा स्लो पढ़िए क्वेश्चन को, अच्छा मैं थोड़ा स्पीड स्लो कर देता हूं, कोई दिक्कत की बात नहीं है श्रवण, ठीक है। अच्छा थोड़ा डिटेल में जानते हैं। तो अगर हम बात करते हैं देखिए मोहम्मद शाह के बारे में, तो उन्हें दोस्तों बहादुर शाह रंगीला के नाम से भी जाना जाता है और वह चौदहवें दोस्तों मुगल सम्राट थे। कौन से नंबर के थे? तो चौदहवें मुगल सम्राट थे, याद रखिएगा। उन्होंने दोस्तों 1719 से लेकर 1748 तक जो है शासन किया था और उनके शासनकाल को अक्सर जो है साम्राज्य के पतन के काल के लिए जाना जाता है, ठीक है। मतलब कहा जाता है कि इस समय से जो है मुगल शासन जो है धीरे धीरे कमजोर होती चली गई थी, ठीक है, क्योंकि वह राजनीतिक अस्थिरता, आर्थिक कठिनाई और सैन्य असफलताओं से चिन्हित थे। मतलब इनके समय में दोस्तों ना ही आर्थिक, मतलब ना इकोनॉमिकली ना मिलिट्रिकली ये लोग दोस्तों अच्छे से नहीं रह पाए थे, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम बात करते हैं उनका असली नाम क्या था? रोशन अख्तर। यही हमसे पूछा था कि उनका असली नाम क्या था, तो रोशन अख्तर नाम था, ये ध्यान रखिएगा। और इनका जन्म जो है दोस्तों 1702 में फतेहपुर में हुआ था। कहां पे? फतेहपुर सिकरी। और फतेहपुर सिकरी जो है ये किसके द्वारा बसाया गया था? ये बसाया गया था अकबर के द्वारा। आपको याद होगा अकबर जो थे उन्होंने ही फतेहपुर सिकरी बसाया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन जो है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय संगीतकार थे?
क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा कि who among the following was the first Indian musician to receive the Ramon Magsaysay award. क्या वो उस्ताद अल्लाह राखा, लता मंगेशकर, एम एस सुब्र जो है सुब्बुलक्ष्मी और पंडित रविशंकर, कौन है? कह रहे sir M S Subbulakshmi, M S Subbulakshmi option number C के साथ जा रहे हैं सभी लोग, तो करेक्ट आंसर यहां पर एम एस सुब्बुलक्ष्मी हो जाएंगी। ये पहली संगीतकार थी जिनको जो है रैमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया। रैमन मैग्सेसे जो पुरस्कार है ये दोस्तों किसके नाम पर है? तो ये फिलीपींस के प्रेसिडेंट, किसके? फिलीपींस के प्रेसिडेंट जो है उनके नाम पर है, ये ध्यान रखिएगा। प्रेसिडेंट कहाँ के? फिलीपीन, रैमन मैग्सेसे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और ये आपको ध्यान रखना है, इसको कहा जाता है क्या? इसको कहा जाता है नोबेल पुरस्कार एशिया का, ठीक है, क्या कहते हैं? Nobel prize of Asia, Nobel prize of Asia कहा जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, नोबेल पुरस्कार एशिया का इसे हम कहते हैं। अब तक दोस्तों बहुत सारे भारतीयों को नोबेल पुरस्कार मिला है और पहले दोस्तों जो व्यक्ति थे वो थे विनोबा भावे। बिल्कुल एएसआर आपने क्या बात कही है, विनोबा भावे जो थे दोस्तों पहले व्यक्ति थे। अगर आपसे पूछा जाए ना फर्स्ट रिसिपिएंट भारत के कौन थे जिनको रैमन मैग्सेसे से सम्मानित किया गया, तो वो थे विनोबा भावे। कौन थे? विनोबा भावे थे। और आपको यह भी याद रखना है 2023 में, 2023 में अभी हाल ही में जो है किसको रैमन मैग्सेसे से सम्मानित किया गया है, तो ये सम्मानित किया गया है रवि कनन को। किसको? रवि कनन को किया गया है। ये दोस्तों क्या है? ये एक ऑन्कोलॉजिस्ट है। क्या है? ऑन्कोलॉजिस्ट है, मतलब कैंसर के जो है बीमारी के अध्ययन करते हैं, ध्यान रखिएगा। और ये असम राज्य से बिलोंग करते हैं। कौन से? असम राज्य से, ठीक है, असम राज्य से ये बिलोंग करते हैं, ये भी ध्यान रखना है। चलिए मैं आपके सामने एक लिस्ट लेकर आया, इस लिस्ट में दोस्तों आप लोगों को दिख जाएगा, ठीक है, सारा का सारा जो लोग दोस्तों आपको ध्यान रखना है। विनोबा भावे पहले व्यक्ति थे जिनको दिया गया हमारे भारत से, ठीक है, कम्युनिटी लीडरशिप के लिए दिया गया था। कब दिया गया था? 1958, ये याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, उन्नीस सौ अंठावन में मिला था। फिर उसके बाद अगर हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट हमारे लिए रवीश कुमार, जो लेटेस्ट अगर हम बात करें 2019 में रवीश कुमार, आपको पता होगा एनडीटीवी शो के जो दोस्तों एंकर थे, प्राइम एंकर, उनको दिया गया था, जर्नलिस्ट थे, ठीक है, 2019 में। और 2023 का जो है रवि कनन जी को। तो 2023 में किन किन लोगों को मिला है ये आप यहां पर देख सकते हो। और जो 2023 में मिला है वो कौन सा संस्करण है, तो ये आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये पैंसठवां संस्करण है। कैसा है? पैंसठवां। तो पैंसठवां रैमन मैग्सेसे आपसे पूछा जाएगा ऐसे कौन से भारतीय हैं जिनको दिया गया है, तो आप कहोगे रवि कनन जी को दिया गया है। वैसे तो ये चार व्यक्ति को दिया गया है, लेकिन हमारे भारत से कौन है, वो है रवि कनन। और ये एक ऑन्कोलॉजिस्ट है। ऑन्कोलॉजिस्ट, ऑन्कोलॉजिस्ट किसे कहा जाता है? जो कैंसर के अध्ययन करते हैं, ठीक है। और ये किस राज्य से बिलोंग करते हैं, तो असम राज्य से बिलोंग करते हैं, ये भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा।
देखिए अगला सवाल क्या कह रहा है कि वह पदार्थ क्या कहलाता है जिसे सरल पदार्थों में नहीं तोड़ा जा सकता है, ठीक है। A substance that can not be broken down into simpler substances, क्या हम उसको तत्व कहते हैं या फिर विषमांगी मिश्रण कहते हैं, यौगिक कहते हैं या फिर समांगी मिश्रण कहते हैं? क्या कहते हैं शर्मा जी? कंपाउंड नहीं होगा, कंपाउंड को तो आप तोड़ सकते हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने लिखा CO2, ठीक है, CO2 दो एलिमेंट से मिलकर बना है तो ये बना है कंपाउंड, तो कंपाउंड को तो आप तोड़ सकते हो, एलिमेंट को नहीं तोड़ सकते हो। वेरी गुड अखिल, बिल्कुल करेक्ट है आपका आंसर। राहुल शायद या दिलीप ने किसी ने आंसर करेक्ट किया था, ठीक है, और जयदेव ने करेक्ट आंसर किया। जो लोग कह रहे तत्व, उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। आप एलिमेंट को नहीं तोड़ सकते हो, कंपाउंड को तो तोड़ सकते हो, ठीक है। यस, कंपाउंड को तोड़ा जा सकता है, ये ध्यान रखिएगा, तत्व को नहीं तोड़ा जा सकता है। तो यहां पर मैंने आपको डिटेल में दिया है कि दोस्तों यह एक ऐसा पदार्थ है जिसको दोस्तों क्या किया नहीं जा सकता, जिसे रासायनिक तरीकों से और अधिक सरल पदार्थों में नहीं बदला जा सकता है, मतलब नहीं तोड़ा जा सकता है इसको, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और यह एक ऐसा पदार्थ है जो पूर्णतः एक ही प्रकार के परमाणु से बना होता है। उदाहरण अगर हम बात करें तो दोस्तों ये पूरा का पूरा जो मैंने आपके सामने ये जो टेबल रखा ना, आवर्त सारणी, ये सारे के सारे एलिमेंट, इनको तोड़ा नहीं जा सकता, जैसे हाइड्रोजन, हीलियम, नाइट्रोजन, फास्फोरस, ठीक है। चले आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ और बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। अच्छा, सभी लोग मुझे बताएंगे कि ये जो आधुनिक आवर्त सारणी है, मतलब मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है, इस हिंदी में क्या कहेंगे? आधुनिक आवर्त सारणी, इंग्लिश में कहेंगे मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। ये दोस्तों किसके द्वारा दिया गया? तब आप कहोगे ये दिया गया था हेनरी मोसले के द्वारा। किसके द्वारा? हेनरी मोसले के द्वारा। अगर मैं कहूं कि किस वर्ष में दिया गया, किस ईयर में उन्होंने दिया, सभी लोग मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके आंसर देख रहा हूं फटाफट से। Very good Bhumi, fast film, Sandeep, Shubham, बहुत ही बढ़िया। ईयर बताना है आपको, हेनरी मोसले ने दिया, लेकिन किस ईयर में? 1961 नहीं, गलत। 118 एलिमेंट है बिल्कुल। दिलीप जी ने सबसे पहले आंसर दिया है, दिलीप जी ने यहां पे सबसे पहले आंसर दिया है और वो कह रहे हैं 1913, शुभम कह रहे हैं 1913, मंगेश कह रहे हैं 1913। तो जी हां 1913 याद रखिएगा, हमारा आधुनिक आवर्त सारणी जो आया था 1913 में हेनरी मोसले के द्वारा लाया गया और ये दोस्तों परमाणु क्रमांक पर जो है दोस्तों ये बेस्ड है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि देखिए मर्सर की 2023 cost of living survey report के अनुसार भारत में, करंट अफेयर का क्वेश्चन है, ठीक है, भारत में प्रवासियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शहर जो है सबसे महंगा शहर है, ठीक है। तो which of the following city is the most expensive city for the जो है expatriates in India according to the Mercer's 2023 cost of living survey report. क्या वो मुंबई है, बैंगलोर है, दिल्ली है या फिर हैदराबाद है? क्या होगा correct answer? Very good Yogesh, Ashish, Samshad, योकोहामा, बहुत ही बढ़िया, ब्लैक शाइन वेरी गुड। जो लोग मुंबई कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। मुंबई को देखिए, ये दोस्तों कैपिटल है महाराष्ट्र की, किसकी है? कैपिटल है महाराष्ट्र की कैपिटल है। इसको फाइनेंशियल कैपिटल कहा जाता है, वित्तीय राजधानी कहते हैं भारत की, फाइनेंशियल कैपिटल कहते हैं किसकी? भारत की कहते हैं, मतलब वित्तीय राजधानी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसको वित्तीय राजधानी कहा जाता है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो और क्या कहा जाता है, इसको सिटी ऑफ ड्रीम कहते हैं, सपनों का शहर, लोगों का सपना होता है कि भाई वहां पे जाके जॉब करे, राइट। इसको सिटी ऑफ सेवन आइलैंड भी कहते हैं, सात दोस्तों सिटी ऑफ सेवन आइलैंड, सात महाद्वीपों का जो है दोस्तों ये क्या है, समूह है, ठीक है, ये शहर, ये ध्यान रखिएगा। चलिए थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं तो ये दोस्तों न्यूज़पेपर का कट है, ठीक है, आप देख सकते हो ये न्यूज़ जो है ये कब की थी, ये जून सात 2023 की न्यूज़, जून की न्यूज़ है, ये ध्यान रखिएगा। और यहां पे आप देख सकते हो Mumbai most expensive city for expatriates India Mercer report, किसकी रिपोर्ट के अनुसार? मर्सर रिपोर्ट के अनुसार। देखिए मुंबई तो फर्स्ट पर, नंबर पे था ही, सेकंड नंबर पे दिल्ली था और थर्ड नंबर पे बेंगलुरु, याद रखिएगा। फर्स्ट नंबर पे मुंबई सबसे महंगा, ठीक है, मर्सर रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, सेकंड नंबर पे न्यू दिल्ली और थर्ड नंबर पे जो है वो बेंगलुरु, ठीक है, कौन सा है? बेंगलुरु है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते इसी के साथ अगला जो है आप लोगों के लिए ये रहा सवाल, ठीक है। लगता है दोस्तों आप लोगों ने शेयर नहीं किया, मजा नहीं आ रहा है दोस्तों। मजा तभी आएगा जब दोस्तों यहाँ पे 300-400 लोग होंगे और आपस में आप लोग कंपटीशन कर रहे होंगे, तभी तो मजा आएगा, तभी तो 60 डेज चैलेंज किया है अपन ने, है ना। चलिए यहां पे सभी लोग आंसर करेंगे। 1928 से 1956 तक भारत ने हॉकी के खेल में लगातार डैश मैच जीतते हुए लगातार डैश ओलंपिक स्वर्ण पदक जीते, ठीक है। तो कह रहे हैं from 1928 to 1956 India won dash consecutive Olympic gold medals while winning dash consecutive matches in the game of hockey. चौबीस छह, चौबीस तीन, पंद्रह पांच और अठारह छह, क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? कई लोग कह रहे हैं सर चौबीस छह, चौबीस छह करेक्ट आंसर होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा आपका चौबीस छह करेक्ट आंसर होगा। देखिए अगर मैं ओलंपिक की बात करता हूं तो आपसे पूछा जाएगा आधुनिक ओलंपिक मतलब मॉडर्न ओलंपिक जो है, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, मॉडर्न ओलंपिक जो है इसकी शुरुआत कब हुई, ये सिंपल सा क्वेश्चन। तो आप कहोगे 1896 में, 1896 में। कहां पर खेला गया था? तो ग्रीस में खेला गया, ग्रीस की कैपिटल एथेंस में, ठीक है, ग्रीस की राजधानी जो है एथेंस में ये खेला गया। दूसरा सवाल ये बनेगा कि भारत जो है, इंडिया, इन्होंने गोल्ड मेडल जो है हॉकी में कितनी बार जीता है, ठीक है, गोल्ड मेडल जो है हॉकी में कितनी बार जीता है, तो 8 टाइम्स जीता है। कितनी बार? 8 बार जीता है। और भारत गोल्ड मेडल पहली बार 1928 में जीता था, आजादी से पहले, किसमें? हॉकी में जीता था। और अगर हमसे पूछे कि आजादी के बाद हमने किसमें दोस्तों गोल्ड मेडल जीता, तो 1948 में फिर से हम लोगों ने हॉकी में ही जीता था। आजादी के बाद पहला भी जो है गोल्ड हमने हॉकी में।
ओलंपिक की अगर मैं बात करता हूं, भारत ने इंडिविजुअल गेम में कितने गोल्ड मेडल अब तक जीते हैं? तो दो गोल्ड मेडल अब तक जीते हैं। एक जो गोल्ड मेडल है ये अभिनव बिंद्रा जी के द्वारा जितवाया गया था, ठीक है, अभिनव बिंद्रा जी। और अभिनव बिंद्रा जी ने कब जितवाया था? 2008 में, किसमें? निशानेबाजी में। और दूसरा जो है ये नीरज चोपड़ा जी के द्वारा जितवाया गया और इन्होंने कब जितवाया? तो 2000 टोक्यो ओलंपिक, 2020 के टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने जो है जैवलिन भाला फेंक में जो है स्वर्ण पदक जितवाया। अब देखिए सवाल ये उठता है कि सर भारत ने कब कब जीता हॉकी में, तो आपको ध्यान रखना है, आपके सामने ये लिस्ट जो है देख सकते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने एम्स्टर्डम 1928 में जो हुआ था उसमें हमने जीता था गोल्ड मेडल, ठीक है, ये पहला गोल्ड था। फिर उसके बाद लॉस एंजलिस 1932 में हुआ था, ये दूसरा गोल्ड मेडल। फिर बर्लिन में जो है 1936 में ये तीसरा गोल्ड मेडल। और आप देख पाओगे हम लोग कंटिन्यू ओलंपिक में जीत रहे थे 1928, 1932 और 1936। और इन तीनों ओलंपिक में दोस्तों मेजर ध्यानचंद भी थे। कौन थे? ध्यानचंद जी भी थे, जिनको क्या कहा जाता है? हॉकी का जादूगर। इंग्लिश में कहते हैं हॉकी विजर्ड, हिंदी में कहते हैं हॉकी का जादूगर, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए लंदन में हमने फिर गोल्ड जीता, फिर हेलसिंकी में भी हमने गोल्ड जीता, फिर उसके बाद मेलबर्न में भी हमने गोल्ड जीता, रोम में सिल्वर जीता, तो गोल्ड यहां पे नहीं था। गोल्ड फिर टोक्यो में 1964 में जीता, फिर मैक्सिको में ब्रॉन्ज जीता, मुंबई में सॉरी मुनिच में ब्रॉन्ज जीता, मॉस्को में जो है दोस्तों गोल्ड जीता, तो ये कौन सा हो जाएगा? आठवां गोल्ड हो जाएगा। और टोक्यो में इस बार जो 2020 में हमने क्या जीता था? ब्रॉन्ज जीता था। तो देखिए आठ मेडल हमने जीते हैं गोल्ड मेडल, ये ध्यान रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। आगे बढ़े sir, seven gold medal in Tokyo Olympic. Sandeep seven gold medal नहीं थे, आप याद रखिएगा टोक्यो ओलंपिक जो 2020 का टोक्यो ओलंपिक हुआ उसमें कुल पदक इंडिया ने सात जीते थे, कुल पदक जो है सात जीते, जिनमें से स्वर्ण पदक एक जीता भारत ने, ठीक है, रजत पदक अगर हम बात करें दो जीता, कांस्य पदक जो है चार जीता, टोटल सात मेडल जीते थे भारत ने। और भारत का स्थान लगा था अड़तालीसवां, ठीक है, फोर्टी एट्थ रैंक लगी थी, यह भी याद रखिएगा। गोल्ड मेडल किसने जितवाया था? नीरज चोपड़ा जी ने, ठीक है। सिल्वर मेडल किसने जितवाया था? तो आपको ध्यान रखना है यहां पे किसने जितवाया, तो रवि दाहिया ने जितवाया था। और किसने जितवाया था आप बताएंगे एक व्यक्ति का नाम, वो महिला है, आपको बताना है। और ब्रॉन्ज जो है लवलीना बोरगोहेन, ठीक है। फिर उसके बाद आपको ध्यान रखना है लवलीना बोरगोहेन के अलावा Indian hockey team, Indian hockey team, PV Sindhu थी क्या, जल्दी से बताइए पीवी सिंधु थी क्या, और एक जन और थी, कौन थे वो आप बताइए, ठीक है। तो ऐसे आपको याद रखना, एक भी चीज छोड़नी नहीं है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़े। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जो है रस्किन बॉन्ड द्वारा नहीं लिखी गई है? ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन, नहीं लिखी गई है, ठीक है।
Which of the following books is not written by the Ruskin Bond? The Room on the Roof, ठीक है, The Blue Umbrella, Midnight Children और रोड्स टू मसूरी, कौन सी नहीं लिखी गई है? कह रहे सर ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए, मिडनाइट चिल्ड्रन, क्योंकि मिडनाइट चिल्ड्रन जो है कह रहे हैं सर सलमान रुश्दी ने लिखी है। तो भैया सलमान रुश्दी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे, क्योंकि सलमान रुश्दी ने ये किताब को लिखा हुआ है। और सलमान रुश्दी ने 2023 में, करंट अफेयर का क्वेश्चन याद रख लीजिएगा, इनकी एक उपन्यास आई, उपन्यास को हम लोग इंग्लिश में कहते हैं नोवेल, क्या कहते हैं? नोवेल आई। उस नोवेल का नाम क्या था? विक्ट्री सिटी। क्या नाम था? विक्ट्री सिटी नाम था, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो और भी कौन-कौन सी पुस्तक लिखी है यहाँ पे रस्किन बॉन्ड ने, तो आपके सामने ये रही इमेज। रस्किन बॉन्ड ने दोस्तों the room on the roof, ये देखिए the room on the roof पुस्तक इनके द्वारा लिखी गई है। Rain in the mountain, rain in the mountain, time stops at Shamli, फिर उसके बाद जो है our trees still grow in Dehra, the best of Ruskin Bond, ठीक है। फिर उसके बाद a face in the dark, death under the deodars, the lime book of the comfort, फिर उसके बाद है कलेक्टेड शॉर्ट स्टोरीज, फिर उसके बाद है दिल्ली इज नॉट फार और the night train at Deoli. ये भी दोस्तों सारी पुस्तकें किसके द्वारा है? तो ये पुस्तक जो है रस्किन बॉन्ड जी के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। लेकिन दोस्तों जिन्होंने अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए भी चलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, अगला सवाल क्या कह रहा है, किस वर्ष डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को जर्मन पुस्तक जो है व्यापार के लिए शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, ठीक है। In which year doctor Sarvepalli Radhakrishnan was awarded the peace prize for the German book trade? क्या उनको 1960 में मिला, 1961, 1962 और 1963? यहां पे करेक्ट आंसर किसका आया है? शायद किसी ने करेक्ट आंसर दिया था, पीयूष थे, कौन थे पता नहीं, बट एक ही जन ने अभी तक करेक्ट आंसर दिया, बाकी सब 1962 कह रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं ब्लैक शाइन ने करेक्ट आंसर दिया था, ब्लैक शाइन बहुत ही बढ़िया, 1961 सर ने करेक्ट आंसर दिया है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या होगा? 1961 करेक्ट होगा। सर्वपल्ली राधाकृष्णन दोस्तों भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे और दूसरे जो है राष्ट्रपति थे, ये याद रखिएगा। और इन्हीं को याद रखते हुए 5 सितंबर को हर साल जो है दोस्तों राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है, नेशनल टीचर डे, आप याद रख सकते हैं, ठीक है। इनका जन्म अगर आपसे पूछेगा कि इनका जन्म कब हुआ था तो आपको याद रखना है 1888 में इनका जन्म हुआ था, तमिलनाडु में इनका जन्म हुआ था और इनको दोस्तों भारत रत्न से सम्मानित किया गया था 1954 में। इनके साथ साथ जो है दोस्तों सीवी रमन और सी राजा गोपालचारी जी को भी भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, ठीक है। और इनका निधन कब हुआ था? तो अप्रैल 7 1975 में इनका निधन हुआ था, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और आप देख सकते हैं दोस्तों जब इनको यहाँ पे, अ, जर्मन पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा था तब की ये तस्वीर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, यहां पे कह रहे हैं कि चंगेज खान के नेतृत्व में मंगोलों ने डैश में उत्तर पूर्व ईरान में जो है यहां पे ट्रांसो सॉरी ट्रांसकिसियाना पर आक्रमण किया। The Mongols under Genghis Khan invaded Transoxiana in north east Iran. देखिए ईरान में कब आक्रमण किया ये पूछ रहे हैं, 1219, 1212, 1230 और 1227। देखिए यहां पे किसका, किसी ने एक ने करेक्ट आंसर दिया है, वो करेक्ट आंसर किसने दिया है मुझे नाम शायद प्रियांशी ने करेक्ट, प्रियांशी ने करेक्ट दिया है, शर्मा जी ने दिया है, एएसआर ने दिया है, शुभम ने दिया है, युकुहामा बिल्कुल 1219, वेरी गुड दिलीप, 1219 जो है ईरान की बात कर रहे हैं ना, तो ईरान पे दोस्तों इसने कब आक्रमण किया था चंगेज खान ने? चंगेज खान दोस्तों क्या किसको बिलोंग करता था? ट्राइबल को बिलोंग करता था, और ट्राइबल एक ऐसा था दोस्तों जो कहीं टिकती नहीं थी, ये यहां से वहां मूव करते रहते थे। ये एक्चुअली दोस्तों जो गोबी मरुस्थल है ना, गोबी मरुस्थल वहां पे रहते थे मेनली। गोबी मरुस्थल कहां पर है? मंगोलिया और चाइना के बीच में है, ठीक है। और इसने दोस्तों 1219 में ईरान पर जो है आक्रमण किया था, ये ध्यान रखिए, ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको डिटेल में भी दिखा देता हूं, तो आप यहां पे देख सकते हैं चंगेज खान जो था 1206 में मंगोल साम्राज्य की अगर मैं बात करता हूं उसका संस्थापक था। तो मंगोल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो चंगेज खान। उसने चीन और मध्य एशिया में सैन्य अभियान चलाया था। मंगोल एक जो है खाना बदोश जनजाति, खाना बदोश मतलब जो घूमते रहते हैं, ठीक है, जनजाति जो मध्य में जो है यूराल पर्वत और गोबी मरुस्थल, मैंने आपको बताया ये गोबी मरुस्थल वाला जो एरिया है मंगोलिया के नीचे और चाइना का ऊपर वाला पार्ट, ठीक है, जो सैंडविच वाला पार्ट है वहां पे है, ये याद रखिएगा रेगिस्तान, वहीं पर ये रहते थे, जो हमेशा युद्ध करते रहते थे जब तक उन्हें सैन्य जनरल टेमुजिन या फिर जिसे चंगेज खान भी कहा जाता है वो एकजुट नहीं किया, ठीक है। चंगेज खान के नेतृत्व में मंगोलों ने 1219 में उत्तर पूर्वी ईरान में जो है यहां पे ट्रांसोक्सियाना में जो है आक्रमण किया था, और यही आप लोगों से पूछा गया था, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़े, हाँ अगर हाँ बिल्कुल सही कह रहे हैं, मुगल साइड से जो अगर हम बात करें उनके मदर साइड से ये चंगेज खान को बिलोंग करते थे। आपको याद होगा बाबर जब हम लोग पढ़ रहे होते तो हम लोग ये पढ़ रहे होते फादर साइड से वो तैमूर को और मदर साइड से जो है वो चंगेज खान को बिलोंग करते थे, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। अगला जो है क्वेश्चन आप लोगों के लिए ये रहा। सवाल क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से त्योहार समुदाय का कौन सा युग में सही सुम्मिलित है, सही तरीके से मैच है। Which of the following pair festival और कम्युनिटी is correctly matched. आपको यहां पे बताना है कौन सी किसके साथ मैच है सही। लोसर मोनपा, हॉर्नबिल बोडो, गारिया कोल और चाड लाहो कार्बी, कौन सा करेक्ट होगा? शुभम का करेक्ट है, शर्मा जी का करेक्ट है, प्रशांत का करेक्ट है, वेरी गुड। जो लोग कह रहे हैं ए ऑप्शन उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। क्या होगा?
यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होगा। लोसर, देखिए लोसर कौन सी जनजाति मनाती है, सब लोग कमेंट करके बताएंगे। मोनपा जो है ये अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। कहां पे? अरुणाचल प्रदेश में ये ट्राइब पाई जाती है, ये ध्यान रखिएगा, मोनपा, ठीक है। लेकिन लोसर त्योहार जो है ये सिक्किम में मनाया जाता है, तो इन दोनों का तो मैच कोई है ही नहीं, ठीक है। लोसर त्योहार कौन सी जनजाति मनाती है, ये होमवर्क लिख लीजिए, सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि ये कौन सी जनजाति मनाती है, ये आपको होमवर्क दे में बताना है। होमवर्क नंबर वन है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। कल मैं आप लोगों के जिन लोग आंसर करेंगे उनके मैं दोस्तों बोर्ड पर नाम दिखाऊंगा कि किन किन लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है। ब्लैक शाइन ने दोस्तों यहां पर एक लेकिन लेकिन ब्लैक शाइन वो होमवर्क है, उसको होमवर्क करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। आ, सर जीके का टॉपिक वाइज का भी स्टार्ट करेंगे तो जयदेव बस एक दो दिन और रुक जाइए, या फिर हो सकता है कल ही से स्टार्ट हो जाए, टेंशन मत लीजिए, हम लोग टॉपिक वाइज पे आएंगे। आप लोग कमेंट करके बताइए तो कि कब से कौन से टॉपिक पे चाहिए, जिस टाइम जिस टाइम पर आपको जिस टॉपिक की डिमांड रहेगी उसको अपन कर लेंगे। आज कमेंट करके आप लोग भर दीजिए और बता दीजिए कि कौन सा टॉपिक चाहिए है आपको। वैसे तो मैंने आपको सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक बता रखे हैं, तो उसके हिसाब से अपन लोग क्लास कर लेंगे, ठीक है। ठीक है, मंगेश कह रहे सर साइंस पे, मंगेश जी इस सैटरडे को साइंस पर लेकर आ रहे हैं, इस सैटरडे को साइंस पर क्लास लेकर आ रहे हैं मैराथन, ठीक है। आगे बात करें तो ये देखिए कुछ आपको यहाँ पे त्योहार दिए गए हैं, इस त्योहार को आप लोग देख सकते हैं, त्योहार को मतलब देख सकते हैं, मतलब कौन से राज्य में कौन से त्योहार मनाए जाते हैं। जैसे कि आंध्र प्रदेश में दशहरा, उगादी, ठीक है, डेक्कन फेस्टिवल, ब्रह्मोत्सवन। अरुणाचल प्रदेश में बुरीबूत, मेयोको, द्री। देखिए लोसार, लोसर जो है अरुणाचल प्रदेश के बहुत छोटे हिस्से में मनाया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सॉरी, लोसर जो है अरुणाचल प्रदेश में बहुत बड़े हिस्से में मनाया जाता है, ठीक है। एक चीज यहां पे करेक्ट कर लीजिएगा, यहां पे आएगा अपन नो जल्दबाजी में, हाँ यहां पे करेक्ट आंसर कर लीजिएगा। सिक्किम में छोटे हिस्से में मनाया जाता है, लोसर मेन त्योहार है अरुणाचल प्रदेश का, कहां का है? अरुणाचल प्रदेश का है, ठीक है, मेन मेन फेस्टिवल, ठीक है। सिक्किम का जो है थोड़े से हिस्से में, कम हिस्से में मनाया जाता है इसको, ठीक है, सिक्किम में मनाते हैं लेकिन कम हिस्से में। और दोस्तों सिक्किम का जो मेन फेमस फेस्टिवल है वो है लुसुंग, कौन सा है? लुसुंग, नामसुंग, ठीक है, नामसुंग और सागा दावा, कौन सा है? सागा दावा, ठीक है। एग्जाम में क्या पूछा गया था? सागा दावा आप लोगों से पूछा गया था कि सागा दावा जो त्योहार है ये कौन सी जनजाति मनाती है, ये आप लोगों से पूछा गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़े, चलिए तो यहां पर आप लोग दोस्तों फेमस फेमस त्योहार देख सकते हैं, जैसे बिहार में बिहुला याद रखिएगा, छठ पूजा तो आपको याद रहता है। छत्तीसगढ़ में आपको याद रखना है बस्तर, बस्तर त्योहार जो है, ठीक है। उसके अलावा गोवा में देखेंगे तो आपको मांडो दिखेगा, ठीक है। गुजरात में अगर हम बात करते हैं तो आपको यहाँ पे उत्तरायण दिखेगा, ठीक है, जिस फिर हिमाचल प्रदेश में आप देखोगे गोची फेस्टिवल है, हरियाणा में बैसाखी, और ये पूछा गया था बैसाखी त्योहार किस महीने में मनाया जाता है, तो अप्रैल महीने में, किसमें, अप्रैल के मंथ में मनाया जाता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। जम्मू कश्मीर में अगर आप देखोगे चरी, बहु मेला, ठीक है। झारखंड में देखोगे तो करम, ये करम उत्सव पूछा जा चुका है, ठीक है, तो करम उत्सव याद रखिएगा झारखंड का है, ठीक है। कर्नाटक का आप देखोगे उगादी, ठीक है, फिर उसके बाद केरला का विशु, ठीक है। मध्य प्रदेश में दोस्तों आपको ध्यान रखना है तेजाजी, खजुराहो त्योहार, ये कुछ फेमस फेमस फेस्टिवल हैं कुछ राज्यों के, ये आपको याद रखना है। जैसे आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया था कि लूर फेस्टिवल, लूर फेस्टिवल कहां का है, हरियाणा का है, ठीक है। उगादी आपसे हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। आपसे पूछा गया बोनालू, बोनालू त्योहार कहां का है, तो आप कहोगे तेलंगाना का है, कहां का है, तेलंगाना का है, ठीक है। फिर उसके बाद आपसे पूछा गया होजागिरी, होजागिरी त्योहार कहां का है, तो आप कहोगे होजागिरी जो है ये त्रिपुरा का है, कहां का है, त्रिपुरा राज्य का है, ठीक है, याद रखना है। आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायत से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख है, ठीक है, कि in which part of the Indian constitution are the provision related to panchayat mentioned. क्या कह रहे हैं, भाग 11 में, भाग 9 में, भाग 9 का में और भाग 10 में, किसमें है? भाग नौ, भाग नौ, कुछ लोग भाग नौ का कह रहे हैं, तो करेक्ट आंसर यहां पे जो लोग भाग नौ कह रहे हैं उनका करेक्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम बात कर रहे हैं पंचायती राज की। किसकी बात कर रहे हैं? पंचायती राज की बात कर रहे हैं। एक एक क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं कि ये किस भाग में है, तो आप लोगों ने बता दिया भाग नौ में है। किस अनुच्छेद में है, तो आप अनुच्छेद बताओगे आर्टिकल 243 में। किस अनुसूची में है, अनुसूची को इंग्लिश में कहते हैं स्केड्यूल, ठीक है, हिंदी मीडियम वाले क्या बोलेंगे इसको, अनुसूची, तो अनुसूची ग्यारहवीं अनुसूची में है। कितने सब्जेक्ट है इसमें, तो 29 सब्जेक्ट है, 29 सब्जेक्ट, 29 विषय हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। किस संशोधन से जोड़ा गया था, तो ये तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत जोड़ा गया था, ठीक है। देखिए पंचायती राज डे कब मनाया जाता है, पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है, तो ये 24 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। फादर ऑफ पंचायती राज किसे कहते हैं, तो फादर ऑफ पंचायती राज कहा जाता है बलवंत राय मेहता जी को। किसको कहते हैं? बलवंत राय मेहता जी को कहा जाता है, यह भी आपको ध्यान रखना है। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि पंचायती राज में जो है महिलाओं को आरक्षण मिलता है, क्या मिलता है? वुमेन रिजर्वेशन है इसमें, वुमेन रिजर्वेशन। तो वुमेन रिजर्वेशन जो है ये कितना प्रतिशत है, तो आप कहोगे तैंतीस प्रतिशत है। और किस अनुच्छेद में है ये, तो अनुच्छेद दो सौ तिरालीस डी में है। किसमें? दो सौ तिरालीस डी में ये मौजूद है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। पंचायत राज सबसे पहले लागू करने वाला कौन सा राज्य था, तो राजस्थान था। राजस्थान का एक जिला है नागौर जिला, कौन सा है? नागौर जिला है, यह भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ठीक है। सर क्या बोल रहे हैं सर, आप क्या बोल रहे थे ग्यारह में? आ, ठीक है, ये बोल रहे हैं कि दोस्तों यहाँ पे पंचायत किसमें मेंशन है, कौन से भाग में, तो आप कहोगे 11 में है ना, बिल्कुल सही। ठीक है, राजस्थान का नागौर जिला, कौन सा? नागौर जिला, जिसने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को क्या किया, पंचायत राज को एक्सेप्ट किया था, ये ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सा रसायन चींटियों द्वारा मनुष्य की त्वचा पर तब छोड़ा जाता है जब वे काटती हैं? Which of the following chemical is released by the ants onto the skin of human being when they bite? C H two O two, C H two O four, C H three O two और सी एच फोर ओ टू। क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा? थोड़ा सा देखिए घुमा फिरा के दे दिया है और कुछ भी नहीं है। करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर वन। क्यों? क्योंकि जब चींटी काटती है तो कौन सा एसिड निकलता है? फॉर्मिक एसिड निकलता है। कौन सा? फॉर्मिक एसिड निकलता है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं? मिथनोइक एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं? मिथनोइक एसिड कहते हैं। और मिथनोइक एसिड का फॉर्मूला होता है H C O O H formula होता है। तो इसी को मैं लिख सकता हूं, कितने दोस्तों एच है? दो एच है, तो एच टू लिख दूंगा। ओ कितने हैं? तो ओ टू है, तो सी एच टू ओ टू मैं लिख सकता हूं। और ये सेम इसी के जैसा है, तो इसी को टिक लगा देना था आपको, ठीक है। अब देखिए यहीं पर अगर मैं आपसे पूछ लेता कि एसिटिक एसिड का फॉर्मूला, ठीक है, तो एसिटिक एसिड का आप फॉर्मूला बोलते C H three C O O H, लेकिन एग्जामिनर क्या करेगा ना, इसको थोड़ा सा बदल देगा। इसको बदलने की जगह क्या करेगा, कितने सी हैं? दो सी हैं, कितने एच हैं? तीन, ये एक चार, ठीक है, ओ कितने हैं? टू, तो लिख देगा C two H four O two जो है ये किसका फॉर्मूला है, तो आप कहोगे एसिटिक एसिड, जो कि सिरके में मौजूद होता है, विनेगर में मौजूद होता है, ठीक है, और इसी को हम लोग इथेनोइक एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं? इथेनोइक एसिड कहते हैं। बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अगले सवाल बढ़े। Very good Yogesh, Bhumi, Ankita, Namita, very good. अगला सवाल आपके लिए ये रहा। यहां पे क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं? क्वेश्चन ये कह रहा है कि कोल विद्रोह जो 1831-32 में हुआ था, ये किसके नेतृत्व में हुआ था, ठीक है। कोल जो है insurrection, sorry insurrection 1831-32 was held under the dash. क्या वो सिंहरे, बाबा तिलक मांझी, गणपत राय और जो है बिनरे मनकी, किसके दोस्तों नेतृत्व में ये हुआ था? सभी लोग बताइए। कह रहे सर सी होना चाहिए, ठीक है। यहां पे ऑप्शन क्या है? वन और थ्री, वन और फोर, सॉरी हाँ वन और फोर, टू और थ्री और जो है टू और फोर। कई लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं, कई लोग डी ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर यहां पे जो होगा वो होगा बी ऑप्शन, वन और फोर जो है दोनों, ठीक है। मतलब यहां पर सिंहरे और जो है बिनरे मन की दोनों ने इसको लीड किया था कोल विद्रोह को, जो कि 1831-32 में हुआ था, ठीक है। अब देखिए यहीं पर सेम ऐसे ही सवाल पूछा, मैं ये क्वेश्चन इसलिए लेकर आया क्योंकि आपके एग्जाम में पूछा गया था कि संथल रिबेलियन, संथल रिबेलियन जो है ये किस वर्ष में हुआ था, ये क्वेश्चन पूछा था। तो आपको ध्यान रखना ये 1855 छप्पन में हुआ था। ये एग्जाम में पूछा जा चुका है। किसने किया था? तो दो भाइयों ने मिलकर किया था, सिद्धू मुर्मू और कान्हू मुर्मू। कौन? सिद्धू और कान्हू मुर्मू ने जो है इसको शुरू किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा। देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एंजल निवेशक का सबसे अच्छा वर्णन करता है? Which of the following best describe an angel investor? क्या होगा? एक सरकारी ऋण एजेंट, या एक बैंक ऋण अधिकारी, या एक निजी स्टार्टअप निवेशक और एक व्यापार सलाहकार। क्या हो जाएगा यहां पे सभी लोग बताइए। और दोस्तों एक सौ चौरासी लोग हैं, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए फटाफट से दो सौ के ऊपर लेके चलते हैं। यहां पे कह रहे सर ऑप्शन नंबर होना चाहिए स्टार्टअप, यहां पे कह रहे सी ऑप्शन, सी ऑप्शन। तो जो लोग सी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। एक निजी स्टार्टअप निवेशक, अ प्राइवेट स्टार्टअप इन्वेस्टर जो है वो एंजल इन्वेस्टर जो है डिफाइन करता है, डिस्क्राइब करता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा संघ जो है यहां पे एस्केलमिन्थिस का उदाहरण है? ठीक है, which of the following is an example of phylum Aschelminthes? बिच्छू या फिर तिलचट्टा, झींगा या फिर एस्केरिस। क्या होगा इसका एग्जाम? कह रहे सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, कुछ लोग कह रहे सर सी होना चाहिए। ठीक है, तो करेक्ट आंसर <coughs> यहां पे डी हो जाएगा। ठीक है, एस्केरिस जो है यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो एस्केलेमिन्थिस का एग्जांपल है। आपके एग्जाम में क्या पूछा गया है कि देखिए एल्गी जो शैवाल होते हैं ये किसके उदाहरण है? तो ये थैलोफाइटा का, किसका उदाहरण है? तो ये थैलोफाइटा का उदाहरण है। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम में। ठीक है, इसके अलावा क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि ऐसा कौन सा है दोस्तों जिसको पादप जगत का उभयचर कहते हैं? तो ब्रायोफाइटा। क्या हो जाएगा? ब्रायोफाइटा। उभयचर का मतलब होता है एम्फीबियन, तो ये एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम क्या है? एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम, ये आपको ध्यान रखना। पादप जगत का जो है उभयचर कहा जाता है किसको? ब्रायोफाइटा को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े। अगला सवाल आपके लिए ये रहा। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दोस्तों नागरिक उड्डयन मंत्री जो ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने 31 अगस्त 2023 को जो है उत्केला हवाई अड्डे का जो है उद्घाटन किया है, और यह हवाई अड्डा जो है किस राज्य में स्थित है? दोस्तों minister of civil aviation Shri Jyotiraditya M Scindia inaugurated Utkela airport at 31 August 2023। In which state is this airport located? Chhattisgarh, Odisha, Karnataka और झारखंड। क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? कह रहे sir Odisha, Odisha very good. Indrapal, Shubham, Jagriti, Meenu, Aarti, Pavani, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? उड़ीसा करेक्ट होगा। देखिए उड़ीसा की अगर हम बात करें, यहां के गवर्नर अभी हाल ही में बने हैं। गवर्नर मतलब राज्यपाल जो है अभी हाल ही में बने हैं, और वो राज्यपाल कौन है? तो रघुबर दास है। कौन है? रघुबर दास जी है, ये याद रखना है। अच्छा, एक चीज का और ध्यान रखेंगे, अभी दोस्तों हाल ही में किस एयरपोर्ट के टर्मिनल टू को, किस एयरपोर्ट के टर्मिनल टू को दोस्तों यहां पे ब्यूटीफुल टर्मिनल कहा गया है इन दी वर्ल्ड? ठीक है, जल्दी से बताइए।
टर्मिनल टू को कहा गया है ब्यूटीफुल, ठीक है, मतलब विश्व में से खूबसूरत टर्मिनल में से एक टर्मिनल ये भी है जो कि हमारे भारत में है, ठीक है। दिल्ली नहीं है दोस्तों, यस, जो लोग बेंगलुरु कह रहे हैं, बेंगलुरु मतलब बेंगलोर में आपको केम्पेगौड़ा, केम्पेगौड़ा जो लोग कह रहे हैं, कौन सा? केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, कौन सा? केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है, इसका टर्मिनल टू जो है, टर्मिनल टू, इसको ब्यूटीफुल टर्मिनल कहा गया है, ठीक है, one of the beautiful terminal in the world, ठीक है। अच्छा, एक चीज का और याद रखना है, अभी कौन से एयरपोर्ट को जो है इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया गया है, तो सूरत एयरपोर्ट पहले दोस्तों डोमेस्टिक एयरपोर्ट हुआ करता था, लेकिन अब इसको इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है? इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया गया है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये सारा का सारा करंट अफेयर से रिलेटेड है, ये भी करंट अफेयर से है, ये भी करंट अफेयर से है। अच्छा, एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है यहां पे कि किस दोस्तों एयरपोर्ट को जो है ग्रीन फील्ड सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया था। ग्रीन फील्ड सर्टिफिकेट किस एयरपोर्ट को दिया गया था, फटाफट से मुझे सभी लोग बताएं वो कौन सा था। वेरी गुड राज पटेल, बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। प्रियांशी बिल्कुल करेक्ट है, पोखिता बिल्कुल करेक्ट है आपका answer. Goa Manohar international airport कौन सा हो जाएगा यहाँ पे? गोवा मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, कौन सा? इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है, गोवा मनोहर इंटर जो है अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आ, यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन नहीं है, चलिए दिख नहीं रहा है, इसको लेफ्ट करते हैं, ठीक है। अच्छा, भारत में राजनीतिक के अपराधीकरण का अध्ययन करने के लिए भारत सरकार द्वारा जो है किस जो है समिति का गठन किया गया था? कह रहे हैं which community was constituted by the government of India to study the criminalisation of politics in India. क्या वो श्री कृष्ण समिति थी, या फिर तारकंडे समिति थी, या फिर वोहरा समिति थी, या फिर दिनेश गोस्वामी समिति थी? कौन सी थी? तो यहां पे देखिए वोहरा कह रहे हैं, कुछ लोग तारकुंदे कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा आपका वोहरा समिति। तारकुंदे समिति तो दोस्तों उससे रिलेटेड थी जहां पर यह कहा गया था कि जो चुनाव आयोग है, मतलब इलेक्शन जो कमीशन है, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं चुनाव आयोग, क्या कहते हैं? चुनाव आयोग, उसमें जो है तीन सदस्य होने चाहिए। कितने? तीन सदस्य, थ्री, थ्री मेंबर्स होने चाहिए, ये आपको बताया था। और ये 1989 में ये हुआ था कि तीन मेंबर यहां पर जो है चुनाव आयोग में आ गए थे, मतलब multiple body. Yes very good, multiple member not multiple body, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के लिए। आ, यहां कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन से ताप स्थानांतरण के तरीके हैं? Which of the following are modes of heat transfer. कैसे कैसे दोस्तों हीट ट्रांसफर हो सकती है, ठीक है, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रिफ्लेक्शन, केवल तीन, केवल एक दो, केवल दो तीन, या इनमें से कोई भी नहीं। क्या होगा? कोई कह रहा है सर कन्वेक्शन होना चाहिए, कोई कह रहा है सर यहां पे तो जो लोग ऑप्शन नंबर बी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट होगा, एक और दो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कन्वेक्शन और कंडक्शन, ठीक है, क्या होगा? कन्वेक्शन और कंडक्शन। एक देखिए वैसे तो तीन मोड होते हैं, ठीक है, ऊष्मा को दोस्तों स्थानांतरित होने के लिए तीन मोड होते हैं। एक तो हो गया आपने बताया कंडक्शन, ठीक है, कंडक्शन, एक हो गया कौन सा? कन्वेक्शन, कन्वेक्शन, और तीसरा होता है रेडिएशन। कौन सा होता है? रेडिएशन होता है। सबसे तेज कौन सा होता है इनमें से? रेडिएशन होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। सूरज की जो किरणें आती हैं, हमारा पृथ्वी गर्म होता है, वो रेडिएशन की वजह से होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। हाँ, लेकिन वातावरण में दोस्तों कन्वेक्शन भी होता है, क्योंकि वहां पर आपको पता है एयर भी मौजूद है, और जो है दोस्तों यहाँ पे सरफेस पे आओगे तो सॉलिड भी मौजूद है, तो इस वजह से <coughs> कन्वेक्शन रोल प्ले करता है वहां पे, ठीक है। आखिर क्या फर्क है? कंडक्शन में जो है दोस्तों जो पार्टिकल होते हैं ना वो अपनी जगह पे ही दोस्तों वाइब्रेट करते हैं, ठीक है, जबकि कन्वेक्शन में एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल के पास जाता है हीट ट्रांसफर करने के लिए। देखिए इन दोनों को मीडियम की जरूरत होती है, माध्यम की जरूरत होती है, बट रेडिएशन को ना मीडियम की जरूरत नहीं होती, माध्यम की जरूरत नहीं होती है, क्रॉस कर देते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, देखिए यहां पर कह रहे हैं सांगफाओ आदिवासी नृत्य जो है निम्नलिखित में से किस राज्य में किया जाता है। ध्यान से सुनिएगा, Sangphao tribal dance is performed in which of the following state? Gujarat, Rajasthan, Paschim Bengal और नागालैंड। कहां पे किया जाता है ये? कह रहे sir Nagaland, very good Anubhav, Yogesh, Lucifer, Kamlesh, सब लोगों ने यहाँ पे डी ऑप्शन, विक्रांत, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा नागालैंड। अब देखिए नागालैंड की अगर मैं बात करूं तो यहाँ के मुख्यमंत्री मतलब सीएम कौन है, ठीक है, आपसे पूछा जा सकता है कि यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है, तो आप कहोगे नेफ्यू रियो है। कौन है? नेफ्यू रियो है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नागालैंड की कैपिटल क्या है? राजधानी है कोहिमा। क्या है? कोहिमा इसकी राजधानी है, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ का आप लोगों से त्योहार पूछ लिया जाता है जैसे कि हॉर्नबिल, ठीक है, हॉर्नबिल फेस्टिवल बहुत ही फेमस फेस्टिवल है, ये कई बार पूछा गया है कि हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है। उसके अलावा शेक्रेनी, कौन सा? शेक्रेनी, ठीक है, मुआत्सु, कौन सा? मुआत्सु त्योहार, ये सारे त्योहार जो है कहाँ मनाए जाते हैं? ये नागालैंड में मनाए जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े। अगला सवाल आपकी स्क्रीन के लिए ये रहा, यदि हम धावन सोडा, ठीक है, धावन सोडा की थोड़ी सी मात्रा लेते हैं और इसमें जो है लगभग एक एम एल जो है तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मिलाते हैं तो हम क्या देखेंगे? If we take small amount of जो है वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा क्या होता है? Na two C O three, sodium carbonate होता है, और वो क्या कह रहा है, उसमें एच सी एल मिला दिए, ठीक है, एच सी एल मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड मिला दिए, तो अब क्या आपको देखने को मिलेगा?
सफेद रंग की जो है तलछट बन जाती है, CO2 gas तेज जो है बदबूदाहट के साथ निकलती है, पॉपअप की ध्वनि के साथ जो है H2 gas निकलती है, या केवल उदासीनीकरण अभिक्रिया होती है, कोई गैस नहीं निकलती है। जल्दी से बताइए। यहां पे डी ऑप्शन कह रहे हैं, डी ऑप्शन, कुछ लोग बी ऑप्शन कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा option number B, CO2 gas निकलती है, ये ध्यान रखिएगा, और बदबू आती है, ठीक है। कौन सी गैस निकलती है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, ठीक है। प्रैक्टिकल दोस्तों, प्रैक्टिकल किसी और दिन करेंगे, ठीक है। यहाँ पर लेकर आएंगे धावन सोडा और HCl को मिला के दिखाएंगे, लेकिन बदबू कैसे पता चलेगी आपको? बदबू और CO2 तो दिखेगा भी नहीं, है ना, CO2 तो कलरलेस होता है। अरे यार ये क्या हो गया, चलिए कोई नहीं। निम्नलिखित में से किस स्थान को जो है भारत की अंगूर की राजधानी के रूप में जाना जाता है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। Which of the following places known as the grape capital of India? Nashik, Muzaffarnagar, Mumbai और फरीदाबाद। तो आप क्या कहेंगे यहाँ पे? नासिक। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये नासिक हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अगर हमसे पूछेंगे कि ऑरेंज सिटी किसे कहते हैं, ऑरेंज सिटी, ठीक है, तो हम क्या कहेंगे? नागपुर कहेंगे। क्या कहेंगे? नागपुर कहेंगे, ठीक है। वाइन सिटी अगर हमसे पूछा जाएगा, वाइन सिटी किसे कहा जाता है, तो वो कौन सा हो जाएगा? नासिक हो जाएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछेंगे सिटी ऑफ पर्ल किसे कहते हैं, तो सिटी ऑफ पर्ल कहा जाता है हैदराबाद को। किसको? हैदराबाद को कहा जाता है, ठीक है। पिंक सिटी जो है जयपुर को कहा जाता है, ठीक है। ऐसे करके दोस्तों बहुत सारे शहरों को जो है उनके उपनाम से पुकारा जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल। अच्छा सभी लोग बताइएगा आप लोगों का उपनाम क्या है, ठीक है। असली नाम तो दोस्तों कुछ और है, लेकिन आपके उपनाम तो यहाँ पे कुछ अलग ही दिख रहे हैं। आ... <laughs> कैमरा में फेंक दीजिएगा, CO2 ले ले। <laughs> बिल्कुल शर्मा जी, कैमरे में फेंक देंगे, बिल्कुल सही है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की जो पीठ से संबंधित प्रावधानों का उल्लेख किस अनुच्छेद में है, ठीक है। Provision related to the seat of the Supreme Court of India is mentioned in which article? 132, 131, 130 और 129। किस आर्टिकल में है फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे सर 129, 129, 129, 129 जो लोग कह रहे हैं उनका यहां पर क्या होगा, गलत होगा। 130 यहां पे करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए सर्वोच्च न्यायालय की अगर मैं बात करता हूं, किसकी? सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट। और देखिए सुप्रीम कोर्ट की स्थापना जो है किसके तहत हुई थी, तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773, ठीक है, इसके तहत हुई थी। और इसको एस्टैब्लिश किया गया था कब, 1774 में। भारत में कितने सर्वोच्च न्यायालय हैं, फटाफट से सभी लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे, जल्दी जल्दी से फटाफट से बताइए, फटाफट से सभी लोग बताइए। यहां पे 25 25 25, फंस गए, फंस गए सभी, फंस गए। जो लोग 25 बोले उनके गए, माइनस हो गया मार्क, टाइम टाइम फिस, ठीक है भैया। 25 के सुप्रीम सर्वोच्च न्यायालय कब से 25 होने लगे? उच्च न्यायालय होता है भाई 25, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय तो एक ही रहेगा जो कि दिल्ली में है, ठीक है। तो ऐसी गलती ना करें, ठीक है, गलती नहीं करना है। चलिए आगे बढ़े, ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसी के साथ। अगला सवाल है, दिल्ली सल्तनत के दौरान उलेमा, देखिए उलेमा शब्द डैश से जुड़ा था, ठीक है, कह रहे हैं ड्यूरिंग the Delhi सल्तनत the term ulema was related to या फिर एसोसिएटेड विथ डैश, किसके द्वारा? कमांडर इन चीफ या फिर ग्राम राजस्व अधिकारी, विद्वान धर्मशास्त्री और न्याय, न्यायविद और डाक अधिकारी, किसको उलेमा कहा जाता था? ये शब्द जो है ये किससे जुड़ा हुआ था? कह रहे सर रेवेन्यू ऑफिसर जो हुआ करते थे उनको उलेमा कहते थे, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो लोग कह रहे हैं भैया यहाँ पे रेवेन्यू तो गलत होगा, यहाँ पे विद्वान धर्मशास्त्री और न्यायविद करेक्ट आंसर हो जाएंगे, C option. Very good Pragati, बहुत ही बढ़िया। अनुष्का वेरी गुड, बहुत बढ़िया, C option. Kamlesh very good, ठीक है। तो यहाँ पे सी। अब देखिए दिल्ली सल्तनत की मैं बात करूं तो सबसे पहले कौन आए? तो सबसे पहले गुलाम वंश आए, ठीक है। गुलाम वंश को मतलब स्लेव डायनेस्टी कहते हैं, राइट, क्या कहते हैं? स्लेव डायनेस्टी आई, ठीक है। कब से कब तक राज की? तो 1206 से लेके 1290 तक की, ठीक है। फिर उसके बाद कौन आए? तो उसके बाद आपको याद रखना है खिलजी। कौन से आई? खिलजी वंश आई। खिलजी वंश ने कब से कब तक राज किया? 1290 से लेके 1320 तक किया। खिलजी के बाद कौन आए? तो खिलजी के बाद आए तुगलक। कौन आए? तुगलक वंश, ठीक है। तुगलक वंश ने 1320 से लेके 1414 तक राज किया, ठीक है। तुगलक के बाद कौन आए? तो सैयद आए। कौन आए? सैयद आए। और सैयद ने कब से कब तक राज किया? 1414 से लेके 1451 तक, ठीक है। फिर उसके बाद कौन आए? उसके बाद आए लोधी। आखिरी में लोधी आए थे और लोधी ने जो है 1451 से लेके 1526 तक राज किया था, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। तापमान में किसी भी दोस्तों परिवर्तन के बिना द्रव को गैस में परिवर्तित करने और इसके विपरीत करने में आवश्यक ऊर्जा की मात्रा को किस रूप में जाना जाता है? The amount of energy required to change the liquid to the gas and vice versa without any change in the temperature is termed as dash. क्या हम उसको विशिष्ट ऊष्माधारिता कहते हैं, ऊष्माधारिता कहते हैं, संलयन की जो है गुप्त ऊष्मा कहते हैं, या फिर जो है वाष्पीकरण की जो है गुप्त ऊष्मा कहते हैं? यहां पे कह रहे sir C option, C option, तो जो लोग यहां पर कह रहे हैं सर सी ऑप्शन, उनका क्या हो जाएगा दोस्तों? यहां पे गलत होगा, यहां पे होगा लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, ठीक है। क्यों? क्योंकि लिक्विड को स्टीम में बदलने की बात कर रहा है तो वेपराइजेशन हो जाएगा latent heat of vaporisation, D correct answer होगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़े।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। कह रहे देखिए भू जो है भूपर्पटी क्रस्ट पृथ्वी की जो है बाहतम परत है जिसका द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान से डैश प्रतिशत से भी कम है, जिसकी समुद्री पर्पटी जो है महाद्वीपीय पर्पटी का अधिकांश हिस्सा फेल्सिक फेल्सिक चट्टानों से बना है। पांच, एक, दो और दस, क्या होगा यहाँ पे? यहां पर सर होना चाहिए, <coughs> यहां पर सर एक होना चाहिए, मतलब करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा एक प्रतिशत, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा वन परसेंट। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि अर्थ का जो है घनत्व कितना है, अर्थ की डेंसिटी कितनी है, सभी लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। होमवर्क नंबर टू लिख लीजिए। और ये हम लोगों ने क्वेश्चन किया था, और ये क्वेश्चन हमने कब किया था? जब हम लोगों ने वन लाइनर किए थे, तो आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कि वेरी गुड रियल जाट, लेकिन वो होमवर्क है, ठीक है। घनत्व कितना है वो आपको बताना है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा। यहां कह रहे हैं कोशिका झिल्ली के निर्माण के लिए आवश्यक प्रोटीन एवं लिपिड डैश द्वारा निर्मित होते हैं। The protein and the lipids essential for the building the cell membrane are manufactured by dash. कह रहे प्लाज्मा झिल्ली या फिर माइटोकॉन्ड्रिया या फिर जो है गोल्जी काय और अंतर्द्रव्य जालिका। बी ऑप्शन, बी ऑप्शन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आपका होगा option number four, endoplasmic reticulum, अंतर्द्रव्यी जालिका जो लोग कह रहे हैं। वेरी गुड भनिता, योकोहामा, अभिनव, नमिता, ठीक है, yes Anushka, E R endoplasmic reticulum जो है वो करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल, जिन लोगों ने दोस्तों अभी तक लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे, ठीक है। यहां बताइए, भारत सरकार mission on advance and high impact research Mahir शुरू कर रही है, यह किससे संबंधित है? करंट अफेयर का क्वेश्चन है, ठीक है। India Indian government launching the mission advanced and high impact research Mahir, this is related to finance industry, power industry, civil services और डिफेंस। यहां पे कह सर डिफेंस, डिफेंस, कुछ लोग कह सर सिविल सर्विसेज होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर यहां पे पावर ग्रिड हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा, विद्युत उद्योग से संबंधित है माहिर, तो गलत आंसर सभी लोगों ने दिया है, तो नेगेटिव मार्किंग कर लेंगे फटाफट से, ठीक है। तो ऐसे दोस्तों ध्यान दीजिए, यहाँ पे गलती ना करें, इसलिए मैं करंट, करंट अफेयर के क्वेश्चंस रखना स्टार्ट कर दिया। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना डैश में शुरू हो गई थी, ठीक है। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना जो है इसकी शुरुआत कब हुई? दो हज़ार, दो हज़ार दस, दो हज़ार पांच और उन्नीस सौ अंठानवे। जल्दी से बताइए।
यहां पे कह रहे सर होना चाहिए, बहुत ही बढ़िया, कह रहे वेरी गुड। जो लोग यहां पर कह रहे <coughs> ऑप्शन नंबर 2000, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। देखिए एक तरफ आपको इंटरनेशनल कन्वेंशन दिए हैं, एक तरफ उसके सब्जेक्ट दिए हैं। जैसे पूछा Vienna convention, Ramsar convention, Basel convention किससे संबंधित है और ये किस कौन कौन से करेक्ट है, ये आपके लिए होमवर्क रहेगा। सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा, इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हम लोगों ने वो सारे सवाल किए हैं जो आप लोगों के लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, खासकर SSC GD और सीजीएल के लिए हम लोगों ने यहाँ पे कोशिश की है, ठीक है। तो जो लोग सीजीएल और सीएचएसएल या फिर जीडी की तैयारी कर रहे हैं तो वो आप मेरे साथ दोपहर को दो से तीन बजे डेली जुड़ सकते हो और कर सकते हो तैयारी। और दोस्तों आपके लोग मैं बताना चाहूंगा, जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनके लिए दोस्तों बहुत ही बड़ा मौका, क्योंकि testbook आपके लिए लेकर आया है दोस्तों क्रिसमस सेल। क्रिसमस सेल दोस्तों आपको पास प्रो में जो है दोस्तों मैक्सिमम डिस्काउंट मिल रहा है। ये सेल जो चलेगा 25 से 28 दिसंबर तक चलेगा। तो जहां पे लोग कह रहे थे ना सर हम लोग टेस्ट कहां से लगाएं, तो टेस्ट सीरीज आप लोग लगा सकते हो कहां से, पास प्रो से। और यहां पर एक नहीं कई एग्जाम के जो है दोस्तों आपको जो है यहाँ पे टेस्ट सीरीज मिल जाती है, ठीक है, एक ही उसमें मिल जाती है आपको। देखिए आपको तीन सौ चौदह रुपए में ये मिल रहा है, जिसके अंदर आपको, और वो भी ईयरली testbook पास। इससे दोस्तों आपको इससे कम तो मुझे लगता है नहीं है कि अभी आपके लिए हो पाएगा और कभी हुआ होगा, ठीक है, क्योंकि अब इससे ज्यादा ही हो सकता है, कम तो नहीं होगा, है ना। तो इसका फायदा उठा लीजिए और Gaurav M pass coupon code लगा लीजिए। आपको ऑलरेडी पता है दोस्तों यूपी की वैकेंसी आ चुकी है, साठ हजार वैकेंसीज यूपी में आई हैं। एसएससी की अगर हम बात करें तो अभी देखिए SSC GD जो है फरवरी में होने वाला है। आईबीएससीआईओ जो है दोस्तों वो कहीं ना कहीं जो है जनवरी में ही हो जाएगा, सेकंड वीक में, ठीक है। और जो है सीएसआईआर वो फरवरी के स्टार्टिंग में या मिड में हो जाएगा। कंटिन्यू एग्जाम होने वाले हैं एक साल की प्रिपरेशन के लिए सबसे बढ़िया, जहां पर सारे एग्जाम आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाते हैं टेस्ट लगाने के लिए, वो भी इतने कम दामों में, ठीक है। और देखिए आपको पीडीएफ कहां पर मिलेगी, टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, at the rate Gaurav sir testbook search करके वहां पे सभी को जुड़ जाना है। डेली क्लास होती है सुबह छह से स्टार्ट हो जाती है, छह से सात डेली करंट अफेयर, सवा सात से सवा आठ होती है दोस्तों सीएसआईआर की, साढ़े आठ से होती है दोस्तों मास्टर क्लास, और दोपहर को दो बजे SSC GD की क्लास होती है, ठीक है। और आपको पता है हम लोगों ने दोस्तों 60 डेज चैलेंज सिलेक्शन चैलेंज दे लिया हुआ है, ठीक है, जहां पर हम लोग को क्या करना है, थोड़ा सा अच्छे से तैयारी करते हुए इसी बार सिलेक्शन ले लेना है। और दोस्तों आप अपने आप को इस क्लास में आके जज कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं कि आपको कितना बन रहा है, ठीक है।
ठीक है, अब देखिए यहाँ पे देखिए दोपहर को दो बजे क्लास स्टार्ट हो जाती है। दोपहर को दो बजे मैं जुड़ता हूं आपके लिए जीके जीएस के लिए। फिर उसके बाद विनय सर जुड़ते हैं हिंदी के लिए आपके साथ तीन बजे, मैथ्स के लिए मनोज सर शाम को चार बजे, सौरभ सर रीजनिंग के लिए पांच बजे और नमो मैम स्टैटिक जीके के लिए आपसे छह बजे जुड़ते हैं। तो आप लोग यहाँ पर इन क्लासेस में जुड़ सकते हैं। ठीक है, कोर्स अवेल करने के लिए या फिर पास को अवेल करने के लिए मैं आपको बता देता हूं किस तरीके से आप पास अवेल कर सकते हो। सिंपली आपके क्या करिएगा, जो वीडियो चल रहा है उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाइएगा, सुपर कोचिंग पे क्लिक करिएगा, आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। ठीक है, या फिर आप डायरेक्टली यहां पे टेक्स्ट बुक सर्च कर लीजिए। क्या सर्च कर लीजिए, टेक्स्ट बुक। ठीक है, T E S T B double O K, testbook जैसे ही एंटर करेंगे, ओहो यहाँ पे <coughs> नंबर मांग रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं, यहाँ पर आपको अपना नंबर डालना है और जो सिलेक्ट करेंगे तो आप लोग को दोस्तों इस पेज मिलेगा, वहां पर आप लोग जो है डायरेक्टली जाके पास प्रो ले सकते हैं। वहां पे सिर्फ कूपन कोड इस्तेमाल करना है, Gaurav M pass, G A U R A V M P A double S. ठीक है, जैसे इस्तेमाल करेंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाएंगे। तो चलिए इस सेशन को यहीं पे करते हैं समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा दोस्तों, शेयर करिएगा और फीडबैक मतलब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। हाँ, मैंने आपसे पूछा था क्लासेस कौन-कौन सी चाहिए, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, उसी के अकॉर्डिंग आप लोग यहाँ पे कर लेंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक लिए रखिएगा आप अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।